नमस्कार मित्रों, आज हम पाठ चार टेडी बियर सा पांडा पढ़ेंगे। आज हम आपके प्रिय टेडी बियर से बिल्कुल मिलते जुलते प्राणी पांडा के बारे में बातचीत करेंगे। पांडा अपने शरीर पर विशेष काले और सफ़ेद फर और एकांत प्रिय एवं शांत स्वभाव के कारण अलग ही पहचान रखता है। अंग्रेज़ी में जेंट पांडा कहा जाने वाला यह सुस्त सा पांडा बेयर हमारी पृथ्वी से विलुप्त होने की कगार पर है। भालू परिवार से संबंध रखने के बावजूद पांडा भालुओं की अन्य प्रजातियों से बहुत भिन्न है। वैज्ञानिकों के बीच लंबे समय तक यह बहस का मुद्दा रहा है कि यह दरअसल भालू ही तो नहीं। हाल के प्रयोगों से सिद्ध हुआ है कि पांडा वास्तव में भालू ही है। हालाँकि पांडा व अन्य प्रकार के भालुओं के बीच काफ़ी अंतर है, जैसे कि पांडा अन्य भालुओं के भांति चिंघाड़ नहीं सकता। इसके स्थान पर वह या तो गुरारता है या भौंकता है। पांडा मूल रूप से दक्षिण पश्चिम चीन के पर्वतों का निवासी है, जहां वह बांस के जंगलों में पाया जाता है। बांस पांडा का प्रमुख भोजन है। उसका पचानवे से निन्यानवे प्रतिशत भोजन बांस ही है। हाँ, उसे मीठा खाना भी बहुत पसंद है। चिड़ियाघरों में उसे गन्ना, गाजर, सेब आदि इसलिए परोसे जाते हैं, परंतु बांस में पोषक तत्व बहुत कम मात्रा में होते हैं। पांडा की पाचन शक्ति बहुत अच्छी नहीं होती, अतः उसे लगभग पूरे दिन खाते ही रहना पड़ता है, कम से कम 12 घंटे, और इस दौरान वह लगभग 18 से 20 किलोग्राम भोजन खाता है। खाते समय टहनी आदि पकड़ने के लिए पांडा अपनी कलाई में उभरी एक विशेष हड्डी का प्रयोग करता है, जो कि उसके अंगूठे का काम करती है। इनके बारे में एक और मज़ेदार बात यह है कि शाकाहारी होने के बावजूद भी कभी-कभी अंडे, कीट पतंगे और यहाँ तक कि चूहे, खरगोश आदि भी खा लेते हैं।
एक वयस्क पांडा की ऊंचाई उसके कंधे तक तीन फीट हो सकती है और कुल लंबाई छह फीट तक। नर पांडा का वज़न 114 किलोग्राम तक हो सकता है, जबकि मादा कुछ छोटी और कम वज़न की होती है। पांडा के बच्चे अपने जन्म के समय बहुत छोटे होते हैं। उनका वज़न मात्र 100 ग्राम होता है और लंबाई मात्र सात इंच होती है। नवजात पांडा गुलाबी रंग की रोएँ रहित त्वचा के लिए होता है। कुछ दिनों में इनकी त्वचा पर काले सफ़ेद धब्बे उभर आते हैं। इमारती लकड़ी वे खेती योग्य भूमि संबंधी आवश्यकताएँ पूरी करने के लिए पांडा का प्राकृतिक आवास अर्थात बाँस के वन निरंतर काटे जाने के कारण उसका अस्तित्व खतरे में है। वास्तव में पर्याप्त वन स्थल के अभाव में पांडा का जीवन यापन असंभव है। अच्छी खबर यह है कि अनेक लोग पांडा को विलुप्त की कगार से बचाने में लगे हैं और उन्हें वे उनके प्राकृतिक आवास को बचाने के लिए कठिन प्रयास कर रहे हैं। वर्ष 1970 में केवल 1000 पांडा ही वन में पाए गए थे। इसके बाद 80 की दशक में इस एक संकटापन्न प्रजाति घोषित कर दिया गया। पांडा को संरक्षित करने वाले कई कार्यक्रमों के माध्यम से उनकी संख्या दुगनी की गई और कुल 2016 संख्या के साथ पांडा को संकटापन्न प्रजाति के लेबल से मुक्ति मिल गई। लेकिन अगर इन्हें पर्याप्त सुरक्षा नहीं दी गई तो आज भी इस प्रजाति पर संकट छा सकता है। क्या आप चाहेंगे कि आपका चलता फिरता टेडी बियर इस दुनिया से सदा के लिए चला जाए? तनु रावत, धन्यवाद मित्रों।